C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय तीन, Sankhayon ke sath khelna, पृष्ठ छियासठ, प्रश्नावली तीन दशमलव पाँच। एक, निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? ए, यदि कोई संख्या तीन से विभाज्य है तो वह नौ से भी विभाज्य होती है। बी, यदि एक संख्या नौ से विभाज्य है तो वह तीन से भी अवश्य विभाज्य होगी। सी, एक संख्या अठारह से भी विभाज्य होती है यदि वह तीन और छह दोनों से विभाज्य हो। डी, यदि एक संख्या नौ और दस दोनों से विभाज्य हो तो वह नब्बे से भी विभाज्य होगी। ई, यदि दो संख्याएं सह अभाज्य हों तो इनमें से कम से कम एक अवश्य ही Abhajya Sankhya होगी। एफ, चार से विभाज्य सभी संख्याएं आठ से भी अवश्य विभाज्य होनी चाहिए। जी, आठ से विभाज्य सभी संख्याएं चार से विभाज्य होनी चाहिए। एच, यदि कोई संख्या दो संख्याओं को अलग-अलग पूरा-पूरा विभाजित करती है तो वह उनके योग को भी पूरा-पूरा विभाजित करेगी। आई, यदि कोई संख्या दो संख्याओं के योग को पूरी तरह विभाजित करती है तो वह उन दोनों संख्याओं को अलग-अलग भी विभाजित करेगी। दो, यहाँ साठ के लिए दो भिन्न-भिन्न Gunankhand वृक्ष दिए हैं। इनमें अज्ञात संख्याएं लिखिए। ए, साठ बराबर छह गुणा दस, छह बराबर दो गुणा डैश, दस बराबर पाँच गुणा डैश। पृष्ठ सड़सठ। बी, साठ बराबर तीस गुणा डैश, तीस बराबर दस गुणा डैश, दस बराबर डैश गुणा डैश। तीन, एक Bhajya Sankhya के अभाज्य गुणन खंडन में किन गुणनखंडों को सम्मिलित नहीं किया जाता है? चार, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखिए और उसे अभाज्य गुणनखंडन के रूप में व्यक्त कीजिए। पांच, पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या लिखिए और उसे अभाज्य गुणनखंडन के रूप में व्यक्त कीजिए। छह, एक हजार सात सौ उनतीस के सभी अभाज्य Gunankhand ज्ञात कीजिए और उन्हें आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अब दो क्रमागत अभाज्य गुणनखंडों में यदि कोई संबंध है तो लिखिए।
सात, तीन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल सदैव छह से विभाज्य होता है। इस कथन को कुछ उदाहरणों की सहायता से स्पष्ट कीजिए। आठ, दो क्रमागत विषय संख्याओं का योग चार से विभाज्य होता है। कुछ उदाहरण लेकर इस कथन का सत्यापन कीजिए। नौ, निम्न में से किन व्यंजकों में अभाज्य गुणन खंडन किए गए हैं? ए चौबीस बराबर दो गुणा तीन गुणा चार, बी छप्पन बराबर एक गुणा सात गुणा दो गुणा दो गुणा दो, सी सत्तर बराबर दो गुणा पाँच गुणा सात, डी चौवन बराबर दो गुणा तीन गुणा नौ। दस, बिना भाग किए ज्ञात कीजिए कि क्या पच्चीस हजार एक सौ दस संख्या पैंतालीस से विभाज्य है। संकेत, पाँच और नौ सह अभाज्य संख्याएँ हैं। दी हुई संख्या की पाँच और नौ से विभाज्यता की जाँच कीजिए। ग्यारह, संख्या अठारह है, दो और तीन दोनों से विभाज्य है। यह दो गुणा तीन बराबर छह से भी विभाज्य है। इसी प्रकार एक संख्या चार और छह दोनों से विभाज्य है। क्या हम कह सकते हैं कि वह संख्या चार गुणा छह बराबर चौबीस से भी विभाज्य होगी? यदि नहीं तो अपने उत्तर की पुष्टि के लिए एक उदाहरण दीजिए। बारह, मैं चार भिन्न भिन्न अभाज्य गुणनखंडों वाली सबसे छोटी संख्या हूँ। क्या आप मुझे ज्ञात कर सकते हैं? तीन दशमलव आठ, महत्तम समापवर्तक। हम दो संख्याओं के सार्वगुणनखंड ज्ञात करना सीख चुके हैं। अब हम इन सार्वगुणनखंडों में सबसे बड़ा Gunankhand ज्ञात करने का प्रयत्न करेंगे। बारह और सोलह के सार्वगुणनखंड क्या हैं? ये एक, दो और चार हैं। इन सार्वगुणनखंडों में सबसे बड़ा कौन सा है? यह चार है। बीस, अट्ठाईस और छत्तीस के सार्वगुणनखंड क्या हैं? ये एक, दो और चार हैं तथा इनमें पुनः सबसे बड़ा Gunankhand चार है। पृष्ठ अड़सठ। दो या दो से अधिक दी हुई संख्याओं के सार्वगुणनखंडों में सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड इन दी हुई संख्याओं का महत्तम समापवर्तक यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कहलाता है। महत्तम समापवर्तक को संक्षेप में म स या एच सी एफ भी लिखते हैं। इसे महत्तम यानी सबसे बड़ा सार्वभाजक यानी ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर या जी सी डी भी कहा जाता है।
प्रयास कीजिए। निम्न का म स ज्ञात कीजिए। एक, चौबीस और छत्तीस, दो, पंद्रह, पच्चीस और तीस, तीन, आठ और बारह, चार, बारह, सोलह और अट्ठाईस। संख्याओं बीस, अट्ठाईस और छत्तीस का म स इन संख्याओं के अभाज्य गुणन खंडन द्वारा इस प्रकार ज्ञात किया जा सकता है। बीस भाग दो, दस भाग दो, पाँच भाग पाँच, एक। अट्ठाईस भाग दो, चौदह भाग दो, सात भाग सात, एक। छत्तीस भाग दो, अठारह भाग दो, नौ भाग तीन तीन भाग तीन, एक। इस प्रकार बीस बराबर दो गुणा दो गुणा पाँच, अट्ठाईस बराबर दो गुणा दो गुणा सात, छत्तीस बराबर दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। बीस, अट्ठाईस और छत्तीस में सार्व Gunankhand दो दो बार आ रहा है। अतः बीस, अट्ठाईस और छत्तीस का म स दो गुणा दो बराबर चार है। प्रश्नावली तीन दशमलव छह। एक, निम्नलिखित संख्याओं के म स ज्ञात कीजिए। ए अठारह अड़तालीस, बी तीस बयालीस, सी अठारह साठ, डी सत्ताईस तिरसठ, ई छत्तीस चौरासी, एफ चौंतीस एक सौ दो, जी सत्तर एक सौ पाँच एक सौ पिछहत्तर, एच इक्यानवे एक सौ बारह उनचास, आई अठारह चौवन इक्यासी, जे बारह पैंतालीस पिछहत्तर। दो, निम्न का म स क्या है? ए दो क्रमागत संख्याएँ, बी दो क्रमागत सम संख्याएँ, सी दो क्रमागत विषम संख्याएँ। तीन, अभाज्य गुणन खंडन द्वारा दो सह Abhajya संख्याओं चार और पंद्रह का म स इस प्रकार ज्ञात किया गया। चार बराबर दो गुणा दो और पंद्रह बराबर तीन गुणा पाँच। चूँकि इन गुणनखंडों में कोई अभाज्य सार्वगुणनखंड नहीं है, इसलिए चार और पंद्रह का म स शून्य है। क्या यह उत्तर सही है? यदि नहीं तो सही म स क्या है? पृष्ठ उनहत्तर। तीन दशमलव नौ। Laghutam Samparvatya.
चार और छह के सार्वगुणज क्या हैं? ये बारह, चौबीस, छत्तीस इत्यादि हैं। इनमें सबसे छोटा Gunaj कौन सा है? यह बारह है। हम कहते हैं कि चार और छह का सबसे छोटा यानी लघुतम Gunaj या लघुतम समापवर्त्य यानी लोएस्ट कॉमन मल्टीपल बारह है। यह वो छोटी से छोटी संख्या है जो दोनों का Gunaj है। दो या दो से अधिक दी हुई संख्याओं का लघुतम समापवर्त्य इन संख्याओं के सार्वगुणजों में से सबसे छोटा यानी लघुतम या निम्नतम Gunaj होता है। संक्षेप में इसे ल स यानी एलसीएम भी लिखा जाता है। आठ और बारह का ल स क्या है? चार और नौ का ल स क्या है? छह और नौ का ल स क्या है? उदाहरण आठ, बारह और अठारह का ल स ज्ञात कीजिए। हल, हम जानते हैं कि बारह और अठारह के सार्वगुणज छत्तीस, बहत्तर, एक सौ आठ इत्यादि हैं। इनमें सबसे छोटा छत्तीस है। आइए एक और विधि से इसे निकालें। बारह और अठारह के अभाज्य Gunankhand इस प्रकार हैं। बारह बराबर दो गुणा दो गुणा तीन, अठारह बराबर दो गुणा तीन गुणा तीन। इन अभाज्य Gunankhand ओं में अभाज्य Gunankhand दो अधिकतम दो बार आता है। यह बारह के Gunankhand ओं में है। इसी प्रकार अभाज्य Gunankhand तीन अधिकतम दो बार आता है। यह अठारह के Gunankhand ओं में है। दो संख्याओं का ल स उन अभाज्य Gunankhand ओं का गुणनफल है जो उन संख्याओं में अधिकतम बार आते हैं। अतः इनका ल स बराबर दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन बराबर छत्तीस है। उदाहरण नौ, चौबीस और नब्बे का ल स ज्ञात कीजिए। हल, चौबीस और नब्बे के अभाज्य Gunankhand इस प्रकार हैं। चौबीस बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन, नब्बे बराबर दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच। इन अभाज्य Gunankhand नों में अभाज्य Gunankhand दो अधिकतम तीन बार आता है, यह चौबीस में है। अभाज्य Gunankhand तीन दो बार आता है, यह नब्बे में है। और अभाज्य Gunankhand पाँच केवल एक बार नब्बे में आता है। इसलिए वांछित ल स बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच बराबर तीन सौ साठ। उदाहरण दस, चालीस, अड़तालीस और पैंतालीस का ल स ज्ञात कीजिए।
हल 40, 48 और 45 के अभाज्य Gunankhand इस प्रकार हैं। 40 बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा पाँच, अड़तालीस बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन, पैंतालीस बराबर तीन गुणा तीन गुणा पाँच। अभाज्य Gunankhand दो अधिकतम चार बार, यह अड़तालीस में है। अभाज्य Gunankhand तीन अधिकतम दो बार, यह पैंतालीस में है। और अभाज्य Gunankhand पाँच केवल एक बार, यह चालीस और पैंतालीस दोनों में है, आता है। अतः वांछित ल स हुआ दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच बराबर सात सौ बीस। Laghutam Samparvatya यानी ल स को एक अन्य विधि से भी ज्ञात किया जा सकता है जो अगले उदाहरण में दर्शाई गई है। पृष्ठ सत्तर। उदाहरण ग्यारह। बीस, पच्चीस और तीस का ल स ज्ञात कीजिए। हल। हम संख्याओं को एक पंक्ति में नीचे दर्शाए अनुसार लिखते हैं। बीस, पच्चीस, तीस। ए, सबसे छोटी Abhajya Sankhya दो से भाग दीजिए। पच्चीस जैसी संख्या दो से विभाज्य नहीं है, इसलिए इन्हें अगली पंक्ति में वैसा का वैसा ही रख दिया जाता है। बी, पुनः दो से भाग दीजिए। इसे तब तक जारी रखिए जब तक दो के Gunaj मिलते रहें। सी, अगली Abhajya Sankhya तीन से भाग दीजिए। डी, अगली Abhajya Sankhya पाँच से भाग दीजिए। ई, पुनः पाँच से भाग दीजिए। तीन दशमलव दस। म स और ल स पर कुछ और उदाहरण। हमें अनेक स्थितियों का सामना करना पड़ता है जहां हम म स और ल स की संकल्पनाओं का प्रयोग करते हैं। हम इन्हें कुछ उदाहरणों की सहायता से समझाएंगे। उदाहरण बारह। दो टैंकरों यानी टैंकर्स में क्रमशः 850 लीटर और 680 लीटर मिट्टी का तेल आता है। उस बर्तन की अधिकतम धारिता यानी कैपेसिटी ज्ञात कीजिए जो इन दोनों टैंकरों के तेल को पूरा पूरा माप देगा। हल। वांछित बर्तन को दोनों टैंकरों के तेल को पूरा पूरा मापना है, अतः इसकी धारिता दोनों टैंकरों की धारिताओं का एक पूरा पूरा विभाजक होगा। साथ ही इसकी धारिता अधिकतम भी होनी चाहिए। अतः ऐसे बर्तन की अधिकतम धारिता 850 और 680 का म स होगी। इसे निम्नलिखित प्रकार से ज्ञात किया जाता है। 850 भाग दो चार सौ पच्चीस भाग पाँच पिचासी भाग पाँच सत्रह भाग सत्रह एक।
छह सौ अस्सी भाग दो तीन सौ चालीस भाग दो एक सौ सत्तर भाग दो पिचासी भाग पाँच सत्रह भाग सत्रह एक। पृष्ठ इकहत्तर। अतः आठ सौ पचास बराबर दो गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा सत्रह बराबर दो गुणा पाँच गुणा सत्रह गुणा पाँच। छह सौ अस्सी बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा सत्रह बराबर दो गुणा पाँच गुणा सत्रह गुणा दो गुणा दो। आठ सौ पचास और छह सौ अस्सी के सार्व Gunankhand दो, पाँच और सत्रह हैं। अतः आठ सौ पचास और छह सौ अस्सी का म स दो गुणा पाँच गुणा सत्रह बराबर एक सौ सत्तर है। अतः वांछित बर्तन की अधिकतम धारिता एक सौ सत्तर लीटर है। यह पहले बर्तन को पाँच बार में और दूसरे को चार बार में पूरा पूरा माप देगा। उदाहरण तेरह। प्रातःकालीन सैर में तीन व्यक्ति एक साथ कदम उठाकर चलना प्रारंभ करते हैं। उनके कदमों की लंबाइयाँ क्रमशः 80 सेंटीमीटर, पिचासी सेंटीमीटर और 90 सेंटीमीटर हैं। इनमें से प्रत्येक न्यूनतम कितनी दूरी चले कि वे उसे पूरे पूरे कदमों में तय करें। हल, प्रत्येक व्यक्ति द्वारा चली गई दूरी को समान और न्यूनतम रहना है। यह वांछित न्यूनतम दूरी जो प्रत्येक व्यक्ति को चलनी है, उनके कदमों की मापों का Laghutam Samparvatya यानी ल स होगी। क्या आप बता सकते हैं क्यों? इसलिए हम 80, पिचासी और 90 का ल स ज्ञात करते हैं। 80, पिचासी और 90 का ल स बारह हजार दो सौ चालीस है। अतः वांछित न्यूनतम दूरी बारह हजार दो सौ चालीस सेंटीमीटर है। उदाहरण चौदह। वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 12, 16, 24 और 36 से भाग देने पर प्रत्येक दशा में सात शेष रहता है। हल, हम 12, 16, 24 और 36 का ल स निम्न प्रकार ज्ञात करते हैं। 12, 16, 24, 36 भाग दो छः आठ बारह अठारह भाग दो तीन चार छः नौ भाग दो तीन दो तीन नौ भाग दो तीन एक तीन नौ भाग तीन एक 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 तीन भाग तीन एक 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 एक। इस प्रकार ल स बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन बराबर एक सौ चवालीस। एक सौ चवालीस वह सबसे छोटी संख्या है जिसे बारह, सोलह, चौबीस और छत्तीस से भाग देने पर प्रत्येक दशा में शून्य शेष रहेगा।
परंतु हमें ऐसी सबसे छोटी संख्या चाहिए जिसमें प्रत्येक दशा में सात शेष रहे। अतः वांछित संख्या 144 से सात अधिक होगी। इस प्रकार वांछित सबसे छोटी संख्या बराबर 144 जमा सात बराबर एक सौ इक्यावन है। पृष्ठ बहत्तर, प्रश्नावली तीन दशमलव सात। एक, रेणु पिछहत्तर किलोग्राम और उनहत्तर किलोग्राम भारों वाली दो खाद की बोरियाँ खरीदती है। भार के उस बट्टे का अधिकतम मान ज्ञात कीजिए जो दोनों बोरियों के भारों को पूरा पूरा माप ले। दो, तीन लड़के एक ही स्थान से एक साथ कदम उठाकर चलना प्रारंभ करते हैं। उनके कदमों की माप क्रमशः तिरसठ सेंटीमीटर, सत्तर सेंटीमीटर और सतहत्तर सेंटीमीटर हैं। इनमें से प्रत्येक कितनी न्यूनतम दूरी तय करे कि वो दूरी पूरे पूरे कदमों में तय हो जाए। तीन, किसी कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः 825 सेंटीमीटर, 675 सेंटीमीटर और 450 सेंटीमीटर हैं। ऐसा सबसे लंबा फीता यानी टेप ज्ञात कीजिए जो कमरे की तीनों विमाओं यानी डायमेंशंस को पूरा पूरा माप ले। चार, छह, आठ और बारह से विभाज्य तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। पाँच, आठ, दस और बारह से विभाज्य तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। छह, तीन विभिन्न चौराहों की ट्रैफ़िक लाइट यानी ट्रैफ़िक लाइट्स क्रमशः प्रत्येक 48 सेकंड, बहत्तर सेकंड और 108 सेकंड बाद बदलती हैं। यदि वे एक साथ प्रातः सात बजे बदलें तो वे पुनः एक साथ कब बदलेंगी? सात, तीन टैंकरों में क्रमशः 403 लीटर, 434 लीटर और 465 लीटर डीजल है। उस बर्तन की अधिकतम धारिता ज्ञात कीजिए जो इन तीनों टैंकरों के डीजल को पूरा पूरा माप देगा। आठ, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे छह, पंद्रह और अठारह से भाग देने पर प्रत्येक दशा में पाँच शेष रहे। नौ, चार अंकों की वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो अठारह, चौबीस और बत्तीस से विभाज्य है। दस, निम्नलिखित संख्याओं का ल स ज्ञात कीजिए जिनमें एक संख्या सदैव तीन का एक Gunaj है। ए नौ और चार, बी बारह और पाँच, सी छह और पाँच, डी पंद्रह और पाँच। प्राप्त ल स में एक सामान्य गुण का अवलोकन कीजिए। क्या ल स प्रत्येक स्थिति में दोनों संख्याओं का गुणनफल है? क्या हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि दो संख्याओं का ल स सदैव तीन का एक Gunaj है?
ग्यारह। निम्नलिखित संख्याओं का ल स ज्ञात कीजिए जिनमें एक संख्या दूसरी संख्या का एक Gunankhand है। ए पाँच बीस, बी छः अठारह, सी बारह अड़तालीस, डी नौ पैंतालीस। प्राप्त परिणामों में आप क्या देखते हैं? पृष्ठ तिहत्तर। हमने क्या चर्चा की? एक, गुणजों और गुणनखंडों की पहचान कैसे कर सकते हैं? दो, हमने अब तक चर्चा की और निम्न को खोजा। ए, एक संख्या का Gunankhand उस संख्या का पूर्ण विभाजक होता है। बी, प्रत्येक संख्या स्वयं का एक Gunankhand होती है। प्रत्येक संख्या का एक Gunankhand होता है। सी, दी हुई संख्या का प्रत्येक Gunankhand उस संख्या से छोटा या उसके बराबर होता है। डी, प्रत्येक संख्या अपने प्रत्येक गुणनखंडों का एक Gunaj होती है। ई, दी हुई संख्या का प्रत्येक Gunaj उस संख्या से बड़ा या उसके बराबर होता है। एफ, प्रत्येक संख्या स्वयं का एक Gunaj है। तीन, हमने सीखा है ए, वह संख्या जिसके दो ही Gunankhand होते हैं, संख्या स्वयं और एक Abhajya Sankhya कहलाती है। जिन संख्याओं के दो से अधिक Gunankhand होते हैं वे संख्याएं Bhajya संख्याएं कहलाती हैं। बी, संख्या दो सबसे छोटी Abhajya Sankhya है जो एक Sam Sankhya भी है। अन्य सभी अभाज्य संख्याएं विषम होती हैं। सी, दो संख्याएं जिनका सार्वगुणनखंड केवल एक हो सह अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। डी, यदि एक संख्या दूसरी संख्या से विभाज्य है तो वह दूसरी संख्या के प्रत्येक Gunankhand से भी विभाजित होगी। ई, वह संख्या जो दो सह अभाज्य संख्याओं से विभाज्य होती है उनके गुणनफल से भी विभाज्य होगी। चार, संख्याओं को बिना भाग की क्रिया किए उनकी छोटी दो, तीन, चार, पाँच, आठ, नौ और ग्यारह से विभाज्यता की जांच कर सकते हैं। हमने संख्या के अंकों का विभिन्न संख्याओं से विभाज्यता के संबंधों का अन्वेषण किया है। ए, दो, पाँच और दस से विभाज्यता केवल इकाई अंक को देखकर बताई जा सकती है। बी, तीन और नौ से विभाज्यता संख्या के अंकों के योग द्वारा की जा सकती है। सी, चार से विभाज्यता इकाई और दहाई तथा आठ से विभाज्यता इकाई, दहाई व सैकड़े से बनने वाली संख्या द्वारा जांची जा सकती है। डी, ग्यारह से विभाज्यता दाईं ओर से समस्थानों के अंकों के योग और विषम स्थानों के अंकों के योग के अंतर द्वारा जांची जा सकती है।
पाँच, यदि दो संख्याएँ एक संख्या से विभाजित होती हैं तो उन दोनों का योग तथा अंतर भी उस संख्या से विभाजित होता है। छह, ए, दो या अधिक संख्याओं का म स यानी एच सी एफ उसके सार्वगुणनखंडों में से सबसे बड़ा होगा। बी, दो या अधिक संख्याओं का ल स यानी एल सी एम उसके सार्वगुणजों में से सबसे छोटा होगा। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.